Students welcome है आपका मेरे YouTube channel biology by Anchal sir पे। प्लीज़ इसे आप सब्सक्राइब करें और लाइक करें और इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें, क्योंकि एक हम स्टार्ट कर रहे हैं यहाँ पे पार्ट नंबर टू excretory system का, और ये पूरा का पूरा वे बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। अगर आप इसे पूरा का पूरा नहीं देखेंगे तो ये चैप्टर कभी आपको क्लियर नहीं होगा। तो हम स्टार्ट करते हैं excretion part two class 10th NTSC सबके लिए। स्टार्ट कर रहे हैं हम यहाँ पे पार्ट टू। हम देखेंगे यहाँ पे राइट किडनी का लेंथ और ये राइट किडनी का वेट और लेफ्ट किडनी का वेट। ओवरऑल देखा जाए तो ये दो दिखाई दे रहा है ये मेन के अंदर ये राइट किडनी जो है ये थोड़ी सी क्या है, हल्की है in compare to the left kidney से, क्योंकि लेफ्ट किडनी की जो लेंथ होती है वो क्या होती है, ज़्यादा होती है। ओवरऑल देखा जाए कि अगर हम बात करें कि मेन के अंदर तो ये 120 से लेके 170 ग्राम के बीच में हो सकती है। क्लियर है, हम दोनों को लेके चलेंगे यहाँ पे। लेकिन अगर देखा जाए वुमेन के अंदर तो ये क्या हो गया, यहाँ देखो काफ़ी वैरी कर रहा है यहाँ पे, ये काफ़ी वैरी कर रहा है यहाँ पे। क्लियर है यहाँ पे। तो ये मेडिकल पूरी की पूरी क्या है यहाँ पे डेटा दिया हुआ है यहाँ पे। अगर हम बात करें अपने इंडियन बुक्स की बात करें, एनसीईआरटी की बात करें, तो ये डेटा क्या होगा यहाँ दिया जाएगा यहाँ पे। इसी के साथ अगर देखा जाए जो किडनी की जो मोटाई है वो कितनी है, हम देखते हैं नेक्स्ट डायग्राम में। यहाँ से लेके यहाँ तक अगर देखा जाए कि अगर ये इसकी हम चौड़ाई देखें यहाँ से यहाँ तक, तो ये कितनी आ रही है, इसे हम कहेंगे यहाँ पे क्या, ये फाइव टू सेवन सेंटीमीटर तक है। अगर हम इसकी थिकनेस की बात करें तो यहाँ से लेके यहाँ तक की जो थिकनेस है ये क्या है, ये आ रही है टू से थ्री सेंटीमीटर तक। इसे आपको लर्न करना पड़ेगा। हम देख रहे हैं एक किडनी का डायग्राम और किडनी का ये एलएस है, ये लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन है जिसमें आपको इंटरनल स्ट्रक्चर्स दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे। सबसे पहले देखेंगे यहाँ पे हम किडनी को प्रोटेक्शन कौन प्रोवाइड कर रहा है, तो किडनी को प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहा है आउटर कवरिंग, जिसे हम क्या कह रहे हैं, रीनल कैप्सूल। रीनल कैप्सूल के बाद जो किडनी का स्ट्रक्चर स्टार्ट होता है, यहाँ से लेके यहाँ तक का जो स्ट्रक्चर है इसे हम कह रहे हैं यहाँ पे देखिए यहाँ पे इट्स कॉल्ड द कॉर्टेक्स. ये क्या है, ये है कॉर्टेक्स है। तो this structure is called the cortex. आगे बढ़ते हैं, कॉर्टेक्स के बाद जो स्ट्रक्चर आ रहा है यहां से लेके यहां तक, इसे हम क्या कह रहे हैं, मेडुला। तो कॉर्टेक्स क्या हो गया, ये आउटर स्ट्रक्चर हो गया, और मेडुला क्या हो गया, ये इनर स्ट्रक्चर हो गया। मेडुला को हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, एक आउटर मेडुला और एक डीप मेडुला, डीप कहिए मेडुला कहिए, या इसको कह सकते हैं आप क्या, इनर मेडुला भी कह सकते हैं आप। मूव करते हैं आगे यहाँ पे। अब किडनी का जो स्ट्रक्चर्स आपको याद करने हैं, जो इंपॉर्टेंट हैं, जिसके ऊपर क्वेश्चंस आते रहते हैं, आपको इन सारे नंबर्स को क्या करना है, याद करना है। स्टार्ट करते हैं हम यहाँ पे। तो पहले हम ये देखते हैं, यहाँ पे आपको जो पिरामिड जैसे स्ट्रक्चर दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे टोटली क्या है, यहाँ पे देखिए ऐसे स्ट्रक्चर, कॉनिकल स्ट्रक्चर दिखाई दे रहे हैं। अब ये पूरा का पूरा जो कॉनिकल स्ट्रक्चर है, इनके अगल बगल देखिए यहाँ पे आपको गैप दिखाई दे रहा है। ये गैप है, ये गैप है, यहाँ पे इन गैप की बात करें तो ये दोनों गैप जो दिखाई दे रहे हैं, इन्हें क्या करें हम, ये कॉलम बना हुआ है यहाँ पे, और इसलिए क्या बोल रहे हैं क्योंकि किडनी के अंदर का कॉलम है तो हम क्या बोल दिए इसको, रीनल कॉलम बोल दिए। अब ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर जो है कोन की तरह बना हुआ है, इस कोन वाले स्ट्रक्चर को हम क्या बोल रहे हैं, जो सिर्फ मेडुला को कवर कर रहा है यहाँ पे, हम क्या बोल रहे हैं इसको, हम रीनल पिरामिड कह रहे हैं, क्योंकि एक पिरामिड की तरह एक ट्रायंगल के फॉर्म में ये स्ट्रक्चर आ रहा है यहाँ पे, तो क्या बोल दिया इसको हम लोग, रीनल पिरामिड बोल दिए। इसको ध्यान देना आपको यहाँ पे। अब हम बात करते हैं रीनल पिरामिड के आगे कौन सा स्ट्रक्चर प्रेजेंट है यहाँ पे। तो रीनल पिरामिड क्वेश्चन ये आता है कि रीनल पिरामिड कितने हो सकते हैं, तो ये नंबर दिखा रहा है यहाँ पे 15 टू 16 रीनल पिरामिड हो सकते हैं। ये जो ट्रायंगुलर स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है आपको, ये 15 टू 16 हो सकते हैं किडनी के अंदर ऑन एवरेज। मूव करते हैं हम आगे नेक्स्ट पे। अब इसके बाद आ रहा है कि ये जो कॉनिकल स्ट्रक्चर है, जो पिरामिड वाला स्ट्रक्चर है, ये कहाँ पे आके ओपन हो रहा है। तो ये आपको पतले पतले जो कॉलम दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे, ये पतले पतले कॉलम दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे, ये वाले कॉलम की बात कर रहे हैं यहाँ पे, ये सारे के सारे क्या कह रहे हैं, इनको क्या बोल रहे हैं, माइनर कैलेक्स कह रहे हैं। और ये माइनर कैलेक्स का नंबर कितना हो सकता है, ये कॉनिकल इसका अगले वाला पार्ट ये, ये है सेवन टू थर्टीन हो सकता है। अब ये जो कॉनिकल पार्ट हैं ये आगे जाके एक ब्रॉड एरिया में, अब देखिए यहाँ पे दो कॉनिकल जाके एक सिंगल एरिया में ओपन हो गए, यहाँ के दो जो जो माइनर कैलिक्स हैं जाके एक सिंगल एरिया में ओपन हो गए। तो ये जो बड़ा एरिया है जहाँ पे ये माइनर वाले आके अटैच हो रहे हैं, जाके मिक्स हो रहे हैं, इस एरिया को बोलते हैं क्या हम, मेजर बोलते हैं। और मेजर कैलिक्स कितना हो सकता है, टू से थ्री एक सिंगल किडनी के अंदर हो सकता है। अब यहाँ पे अगला एक वर्ड आ रहा है, it's called the renal papillae. अब ये पूरा का पूरा कोन जो है, ये जो कोन जहाँ पे ओपन हो रहा है, यहाँ की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे, इस ओपन एरिया को जहाँ पे ओपन होता है, इसे हम क्या बोल रहे हैं, रीनल पैपिली बोल रहे हैं। क्लियर हो यहाँ पे, ये सारी चीजें हमने देख ली यहाँ पे। आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पे। अब किडनी के अंदर आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे adipose tissue in the renal sinus.
अब एडिपोज टिश्यू का रोल क्या है? तो इसका रोल है क्या, एक कुशन प्रोवाइड करता है किडनी को, और किडनी का क्या कर रहा है, ये प्रोटेक्शन प्रोवाइड करने का काम कर रहा है। ये क्या कर रहा है, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करने का रोल प्ले कर रहा है एडिपोज टिश्यू। जनरली हर एक वाइटल आर्गन्स के अगल बगल ये एडिपोज टिश्यू क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। साथ में क्या कर रहा है, ये एक फिलिंग मटेरियल की फॉर्म में किडनी के अंदर प्रेजेंट है, जो एरिया खाली है वहां पे ये टिश्यू क्या है, प्रेजेंट है। मूव करेंगे हम आगे की तरफ यहाँ पे। अब हम देखते हैं कि ये जो एरिया है जहां पे पूरे के पूरे मेजर कैलिक्स आके ओपन हो रहे हैं, ये एरिया कहला रहा है क्या, is called the renal pelvis. और रीनल पेल्विस जहां से निकल के बाहर आ रहा है, यहां पे कर्वेचर वाला स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है आपको इस टाइप का, और ये कर्वेचर वाला जो स्ट्रक्चर है इसे हम क्या बोल रहे हैं, हाइलस बोल रहे हैं। तो आपको याद रखना पड़ेगा ये स्ट्रक्चर क्या कहला रहा है, this is called the hilus. ठीक है, यहां देखिए अब हाइलस से क्या निकल के बाहर आया, तो यहां पे सारे के सारे नेफ्रॉन्स जो हैं ऐसे लगे हुए हैं। मैंने बताया था आपको फर्स्ट वाले में कि एक किडनी के अंदर वन मिलियन नेफ्रॉन होते हैं, जो उस किडनी का स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट होते हैं। Nearly one million complex tubular structure present होता है हर एक किडनी के अंदर। वो क्या होता है, स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट होता है किडनी के, जो फिल्ट्रेशन करने का काम करते हैं। अब हम डिटेल में देखेंगे नेफ्रॉन को यहाँ पे। तो ये हो गया क्या हमारा किडनी का एलएस का स्ट्रक्चर। आप फोकस ये करेंगे कि आउटर साइड वाला जो क्या है, हम इसे क्या कह रहे हैं, कॉर्टेक्स कह रहे हैं, और इनर साइड क्या कह रहे हैं, मैंने हम मेडुला कह रहे हैं। हम ये क्लियर बता देना चाहें फिर से आपको यहाँ पे कि कुछ जो नेफ्रॉन्स हैं वो आउटर साइड में प्रेजेंट रहते हैं, कॉर्टेक्स रीजन में प्रेजेंट होते हैं, और उनका बहुत कम पोर्शन इसके अंदर आता है। तो ऐसे नेफ्रॉन जो मोस्टली कॉर्टिकल साइड में प्रेजेंट हैं, इन्हें हम बोलते हैं क्या, कॉर्टिकल नेफ्रॉन्स, क्योंकि कॉर्टेक्स में प्रेजेंट हैं तो क्या बोल देंगे हमने, कॉर्टिकल नेफ्रॉन्स बोल देंगे। नाउ लेकिन कुछ नेफ्रॉन ऐसे हैं जो काफी डीप मेडुला तक आ गए, यहाँ पे काफी गहराई तक आ गए, क्योंकि मेडुला तक आ गए तो हम इसे बोलते हैं क्या, जक्स्ट्रा मेडुलरी नेफ्रॉन कहते हैं। जक्स्ट्रा का मतलब होता है नियर। ये नियर किसके प्रेजेंट हैं, ये जक्स्ट्रा मेडुलरी नेफ्रॉन्स जो हैं ये काफी लंबे होते हैं। और अगर बात करें तो ये पूरा का पूरा जो यू शेप स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, ये क्या है, एक है नीचे आने वाला, उसको बोलते हैं क्या हम, इसको बोलते हैं डिसेंडिंग लिम्ब, और ऊपर जाने वाले को बोलते हैं क्या हम, असेंडिंग लिम्ब। ये दिखाई दे रहा है। अगर कहा जाए कि जो कॉर्टिकल नेफ्रॉन्स होते हैं, हम इनकी बात कर लें, तो इनके पास एक स्ट्रक्चर क्या होता है, एब्सेंट होता है, उस स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं क्या, वासा रेक्टा।
वासा रेक्टा का मतलब होता है क्या? स्ट्रेट ट्यूब। ये जो है एब्सेंट है कहाँ पे? पहले यहाँ पे आप जान लीजिए ये कार्टिकल नेफ्रॉन में क्या होता है, एब्सेंट होता है। ये आप ध्यान रखेंगे यहाँ पे, क्योंकि ये काफ़ी लंबे नहीं होते हैं। ये कहाँ पाया जाता है? अगर बात करेंगे वासा रेक्टा क्या है, एक टाइप की क्या है, ब्लड कैपिलरी है जो नेफ्रॉन के एसेंडिंग से लेके डिसेंडिंग लिम्ब तक जाती है। अपोजिट टू नेफ्रॉन क्या करती है, मूव करती है। अगर नेफ्रॉन ऐसे से ऐसे मूव कर रहा है तो कैपिलरी क्या करेगी, ऐसे से ऐसे क्या करेगी, मूव करेगी, जस्ट अपोजिट। और इसे बोलते हैं क्या, इसके अंदर एक मैकेनिज्म चलती है, that is called the counter current mechanism कहते हैं। सिंपल फॉर्म में अभी आपको इतना जानना है कि नेफ्रॉन के अंदर, किडनी के अंदर नेफ्रॉन्स दो टाइप के हैं। एक जो है वो कॉर्टेक्स के अंदर पाए जाते हैं, जिन्हें कॉर्टिकल नेफ्रॉन कहते हैं, जिनके अंदर ये जो डक्ट वाला स्ट्रक्चर है काफ़ी छोटा होता है, और एक क्या है काफ़ी अंदर तक गए हुए हैं, जिन्हें हम क्या कहते हैं, जक्स्ट्रा मेडुलरी नेफ्रॉन कहते हैं। और ये जो कॉर्टेक्स वाला है इसे क्या बोलते हैं, कॉर्टिकल नेफ्रॉन कहते हैं। क्लियर है? हम मूव करते हैं नेक्स्ट पेज की तरफ। अब देखते हैं यहाँ पे कि यूरिन के फॉर्मेशन में कौन-कौन से स्टेप आ रही है। तो पहले मैं आपको दिखा दूं, अभी जो बात कर रहे थे हम लोग वासा रेक्टा के बारे में, यही आपको वासा रेक्टा दिखाई दे रही, जो पेरी ट्यूबुलर कैपिलरी है। ये देखिए, ये आई यहाँ पे, ये इंटर कर गई यहाँ पे, इंटर करने के बाद इसके खूब ढेर सारे ब्रांचेस यहाँ दिखाई दे रहे हैं। ब्रांचेस के बाद ये फिर से वापस जा रही है। तो जो वापस जा रही है यही अलोंग द नेफ्रॉन के ट्यूब्यूल के पेरिफेरी में प्रेजेंट है, और इसी को क्या बोल रहे हैं, पेरी ट्यूबुलर कैपिलरी बोल रहे हैं, या इसी को हम क्या बोल रहे हैं, वासा रेक्टा बोल रहे हैं, वासा रेक्टा बोल रहे हैं। भूलना नहीं है आपको यहाँ पे। अब देखते हैं पहले यहाँ पे कौन कौन से यहाँ पे टेक्निक दिखाई दे रही है। यहाँ पे यूरिन फॉर्मेशन में मेन थ्री स्टेप दिखाई दे रहे हैं। आप देखिए, पहला जो स्टेप है वो क्या है, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन। हम डिटेल में जाएंगे, पहले आप यहाँ पर सिर्फ यहाँ दे, नाम देखिए आप। दूसरा क्या है यहाँ पे, ट्यूबुलर रीएब्जॉर्प्शन, और तीसरा क्या है, ट्यूबुलर सिक्रीशन। इसके बाद क्या है, जो यूरिन का फॉर्मेशन हो जाता है, दैट इज कह सकते हैं इसको हम लोग क्या, एक्सक्रीशन। इसको हम एज ए डी वाले स्टेप, मतलब कि फोर्थ स्टेप को आप मान सकते हैं, that is called the excretion. तो आपको दिखाई दिया यहाँ पे तीन चीजें, पहला ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन, दूसरा क्या हो गया tubular reabsorption, and the third one is called the tubular secretion. हम देख लेते हैं, एक समरी के फॉर्म में देख लेते हैं कि कौन सा चीज कहां पे हो रहा है, फिर हम आगे इसको डिटेल में देखेंगे। जो पहला वाला पॉइंट है इसके अकॉर्डिंग देखते हैं यहाँ पे कि ये है एक रीनल आर्टरी का पार्ट। ये रीनल आर्टरी मान लीजिए, रीनल मैंने क्या कि जो किडनी के अंदर आ रही है आर्टरी। अब रीनल आर्टरी का एक फाइन आपको ब्रांच दिखाई दे रहा है और ये एफरेंट आर्ट्रियोल है जो इस कप लाइक स्ट्रक्चर में आ रही है और इस कप लाइक स्ट्रक्चर को क्या कहते हैं, बाउमेंस कैप्सूल कहते हैं। जैसे यहाँ लिखा है क्या, इसको कॉल द ग्लोमेरुलर कैप्सूल कह रहे हैं, this is also called the Bowman's capsule कह सकते हैं इसको। अब यहाँ देखिए, जब ये आर्टरी अंदर की तरफ आ रही है, जो कैप एट्रियल जो है अंदर की तरफ आ रही है, तो यहाँ पे इसकी करीबन 50 ब्रांचेस डिवाइड हो जाती हैं। ये आर्टरी ऐसे आई, एक है आर्टियोल, आगे जाके यहाँ पे क्या हो गया, इसकी फाइन फाइन पतली पतली करीबन 50 ब्रांचेस यहाँ पे हो गई। 50 ब्रांचेस हो जाने से ब्लड प्रेशर इनके अंदर काफी इंक्रीज कर जाता है। जब ब्लड प्रेशर इंक्रीज कर जाएगा तो इसके अंदर से जो माइन्यूट माइन्यूट सॉल्यूट्स हैं, अगर देखा जाए क्या क्या यहाँ प्रेजेंट है, यहाँ देखिए लिखा है यहाँ पे कि वाटर हैं, सॉल्यूट्स हैं, जो स्मॉलर किसके हैं, प्रोटीन से छोटी चीजें, वो सारी की सारी क्या होती हैं, ब्लड प्रेशर की वजह से निकल के इस व्हाइट वाले पोर्शन में आ जाती हैं। अब जो ब्लड के अंदर कंपोनेंट था वो निकल के बाहर आ गया। क्यों बाहर आ गया? क्योंकि प्रेशर क्या है, बहुत ज्यादा है। ये बात पॉइंट अब याद रखेंगे कि चीजें निकल के बाहर क्यों आ रही हैं, क्योंकि यहां पे क्या है, जो ब्लड प्रेशर है वो क्या है, इंक्रीज्ड है। क्यों इंक्रीज है? क्योंकि एक बैग ब्लड क्या है, बहुत माइन्यूट फाइन कैपिलरी के अंदर आ गया और उसमें प्रेशर क्या हो गया, बढ़ गया। अब जो चीजें निकल के बाहर आई वो यहां देखिए, ये डबल मेम्ब्रेन ये बनी हुई है यहां पे, क्या मैं कलर चेंज कर देता हूं, आसानी से दिखाई देगा आपको। ये डबल मेम्ब्रेन बना है यहाँ पे क्या, बाउमेंस कैप्सूल। बाउमेंस कैप्सूल जो है यहाँ पे एपिथेलियम लगी हुई है यहाँ पे सिंगल सेल की, और ये सेल्स ऐसे लगी हुई हैं कि एक के बाद इनके बीच में क्या है, यहाँ पे गैप प्रेजेंट है। इन गैप को हम बोलते हैं क्या, फिल्ट्रेशन स्लिट्स बोलते हैं, क्या फिल्ट्रेशन पोर बोलते हैं, और इन सेल्स को बोलते हैं क्या हम, पोडोसाइट्स बोलते हैं, जो बोमेन्स कैप्सूल की वॉल पे क्या है, प्रेजेंट है, जो एपिथेलियम के फॉर्म में प्रेजेंट है। पोडोसाइट्स का मतलब क्या कि ऐसी सेल्स जिनके बीच में, जिन, जिनके अंदर प्रोसेस जो होते हैं वो लेग की तरह दिखाई देते हैं, इसलिए नाम रखा गया यहाँ पे पोडोसाइट्स, साइट्स माने सेल्स। अब ये फिल्ट्रेट जो है इस कैपिलरी से निकल के यहाँ पे आया था, इसके अंदर क्या क्या चीजें हैं, वो प्लाज्मा का सारा चीज जो है इसके अंदर प्रेजेंट है, लेकिन क्या प्रेजेंट नहीं है तो इसमें प्रोटीन के मॉलिक्यूल्स क्या है, प्रेजेंट नहीं है, और बाकी सारी चीजें यहाँ पे क्या है, प्रेजेंट निकल के बाहर आ गई यहाँ पे। अब ये सारी चीजें क्या होंगी, निकल के यहाँ पे इंटर करेंगी यहाँ पे। अब निकल के इंटर करके आई तो आपको दिखाई दे रहा है कि यहाँ से क्या हो जाएंगी, निकल के आने का मतलब क्या, ये सारी चीजें कहाँ पे आ चुकी हैं, अब इसके अंदर आ चुकी हैं, इस येलो वाले स्ट्रक्चर के अंदर आ गई हैं। अब यहाँ पे निकल के आ गई, इसी पूरे प्रोसेस को जो ग्लोमेरुलस से ब्लड फिल्टर होके निकल के आया है, जो प्लाज्मा का जो पोर्शन है उसमें प्रोटीन प्रेजेंट नहीं है, अब जो इसके अंदर आ गया है इसको हम बोलते हैं क्या, फिल्ट्रेट।
और कहां से आया है? तो ग्लोमेरुलस से आया, तो बोलेंगे इसको हम लोग क्या, ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेट बोल सकते हैं। क्लियर है यहाँ पे? तो जो ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेट है अगर देखा जाए तो वो पर मिनट की बात करें तो दोनों किडनी मिला के ये करीबन फॉर्म होता है 1100 ml से अप्रॉक्स 1200 ml तक क्या होता है, ये फॉर्म होता है। और कहा जाए कि किडनी जो हमारा हार्ट है वो करीबन एक मिनट में 5 लीटर क्या कर रहा है, ब्लड पंप कर रहा है, तो ये वन फिफ्थ के बराबर हो गया। क्लियर यहाँ पे देखते हैं जो वन वेंट्रिकल होता है करीबन सेवेंटी, सेवेंटी एम एल क्या करता है, ब्लड को पंप करता है इस साइड का, तो उसके अकॉर्डिंग क्या हो गया, ये वन फिफ्थ क्या हो गया अमाउंट आ रहा है यहाँ पे। जो किडनीज क्या करती हैं पर मिनट में क्या करती हैं, फॉर्म करने का काम करती हैं। क्लियर यहाँ पे दोनों किडनी क्या कर रही हैं, फॉर्म कर रही हैं यहाँ पे। तो कितना ब्लड इसमें फिल्टर हो रहा है, तो ये कितना हो गया यहाँ पे 1100 से 1200 हो गया। और इस फिल्टर होने से कितना, कितना क्या हो रहा है, ये ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेट फॉर्म हो रहा है, तो ये करीबन होगा 125 ml होगा पर मिनट। अगर हम वन डे की बात करें तो ये कितना हो जाएगा, अप्रॉक्स 180 लीटर हो जाएगा पर डे। 180 लीटर्स क्या हो जाएंगे यहाँ पे पर डे हो जाएगा। तो कितना ब्लड मूव किया वन मिनट में किडनी, किडनी से, तो आप बोलेंगे क्या कि 1100 से 1200 ml ब्लड मूव किया। ये किसके कर-, कर-, करीबन इक्वल हो गया, तो जो हमारा हार्ट का एक सिंगल वेंट्रिकल क्या करता है, जो ब्लड पंप करता है, उस वन फिफ्थ के बराबर है। अब इसके अंदर से कितना फिल्ट्रेट फॉर्म हुआ, इसमें से कितना चीजें निकल के बाहर आई, कितना एमएल निकल के आया, तो आप क्या बोलेंगे क्या 125 ml जो है ये ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेट क्या हो रहा है पर मिनट में क्या हो रहा है, फॉर्म हो रहा है। अगर इसको हम वन डे की बात करें, 24 आवर्स की बात करें, तो कितना हो गया 180 क्या हो गया, वो निकल के बाहर आ गया। क्या eighty, 180 लीटर ब्लड आपके पास प्रेजेंट है? नहीं, आपके पास तो सिर्फ 5 लीटर ब्लड ही प्रेजेंट है यहाँ पे। तो यही ब्लड बार बार जब घूम के आ रहा है, बार बार घूम के आ रहा है, जा रहा है, तो ये कितनी बार आया 24 आवर्स में, हम उससे क्या कर रहे हैं, कैलकुलेट कर रहे हैं यहाँ पे। तब क्या कर रहे हैं इसको हम लोग 180 लीटर बोल रहे हैं। अब इसमें से ब्लड एक बार आया तो कुछ निकल के बाहर चला गया, फिर ब्लड निकल के आया तो फिर कुछ निकल के बाहर चला गया, फिर ब्लड निकल के आया तो कुछ निकल के बाहर चला आया। तो इससे जो निकल के आ रहा है पर मिनट में 120 ml था यहाँ पे। अगर इसको कैलकुलेट करें कि कितनी बार ब्लड आया, कितना यहाँ फिल्टर होके आ गया यहाँ पे, तो टोटल कितना आएगा यहाँ पे 180 लीटर आ गया पर डे की बात कर लें। क्लियर है? ये मिनट में है, ये क्या है पर डे में है, आपको भूलना नहीं इस चीज को। अब देखिए यहाँ पे ये जो फिल्ट्रेट निकल के बाहर आ गया जो 180 लीटर है, ये इसमें से 99% जो निकल के यहां पे आया था, इसमें से 99% क्या होता है, ये पूरा का पूरा फिर से इस ब्लड में इंटर कर जाता है, जो पेरीट्यूबुलर कैपिलरी में चला जाता है।
अब इसके अंदर इंटर करने के प्रोसेस को क्या कहते हैं, हम ट्यूबुलर रीएब्जॉर्प्शन कहते हैं। क्यों कहा गया यहाँ पे रीएब्जॉर्प्शन? इसलिए कहा गया क्योंकि इस ब्लड से ये सारी चीज निकल के बाहर आई थी और फिर से ब्लड में चली गई, तो इस प्रोसेस को ही क्या कहते हैं, फिर से ब्लड में जाने के प्रोसेस कहेंगे क्या, रीएब्जॉर्प्शन, रीएब्जॉर्प्शन कहेंगे। क्लियर है यहाँ पे? अब नेक्स्ट जो है उसको हम देखते हैं, that is called the tubular secretion. अब ये ट्यूबुलर सिक्रीशन कहां से हो रहा है? तो ट्यूबुलर सिक्रीशन हो रहा है यहां से। इनकी जो यहाँ पे लगी हुई है, यहाँ पे क्यूबाइडल एपिथेलियम लगे हुए हैं, यहाँ पे ये ब्रश बॉर्डर होते हैं, ऐसे ब्रश लगा रहता है इसके अंदर। तो जो क्या करते हैं, जैसे भी हो गया ब्रश बॉर्डर हो गया, इसका मतलब क्या हो गया कि सरफेस एरिया को इन्होंने क्या कर दिया, इंक्रीज कर दिया। सरफेस एरिया इंक्रीज होने से क्या होता है, जहां भी आपको जिग जैग कोई भी कंडीशन दिखाई दे कहीं भी बॉडी के अंदर, आपका बस एक ही आंसर होगा कि ये जिग जैग एरिया क्या इंक्रीज कर रहा है, तो सरफेस एरिया को इंक्रीज कर रहा है। और किसके लिए इंक्रीज कर रहा है, तो यहाँ पे कुछ ना कुछ क्या होगा, एब्जॉर्प्शन का प्रोसेस होने वाला है, होता होगा। क्लियर है? तो ये सेल्स जो हैं ये एब्जॉर्प्शन का भी काम करती हैं, एब्जॉर्ब करती हैं और इस ट्यूब्यूल के बाहर क्या करती हैं, इंपॉर्टेंट चीजों को निकाल के रख देती हैं। अब बाहर निकलेगा तो कहां जाएगा, बाहर यहां पे इसके सराउंडिंग में पूरा का पूरा क्या है, लिक्विड भरा हुआ है, जिसे हम क्या करते हैं, टिश्यू फ्लूइड बोल सकते हैं, या क्या बोल सकते हैं, इंटरस्टिशियल फ्लूइड बोल सकते हैं, यहाँ पे इंटरस्टिशियम बोल सकते हैं यहाँ पे। अब जो इंपॉर्टेंट चीजें थी वो निकाल के इसमें बाहर कर दी गई यहाँ पे। अब बाहर कर गई तो कहां जाएगी, अब बाहर यहां कर दी गई, तो बाहर जो कर दिया गया है वो फिर से क्या होगा, इसी ब्लड में क्या होगा, वापस चला जाएगा। तो जो ब्लड का इंपॉर्टेंट कंपोनेंट था फिर से क्या हो गया, ब्लड में वापस पहुंच गया। अब कभी-कभी क्या होता है, ब्लड का पीएच मेंटेन करने के लिए, ब्लड के अंदर चीजों को बैलेंस करने के लिए इसके अंदर सिक्रीशन किया जाता है। और ये सिक्रीशन कहलाता है क्या, हम बोलते हैं इसे, हम कहते हैं that is called the tubular secretion. क्या बोल रहे हैं हम इसको, हम लोग क्या बोल रहे हैं, ट्यूबुलर सिक्रीशन की बात कर रहे हैं। और ये ट्यूबुलर सिक्रीशन क्या करता है, इसके अंदर जो चीजें प्रेजेंट हैं और ये निकल के यहां जा रही हैं, तो ये समझो ये ट्यूबुलर सिक्रीशन क्या कर रहा है, ये मेंटेन कर रहा है किसको, हमारे ब्लड के पीएच को मेंटेन करने का काम कर रहा है, हमारे ब्लड के आयनिक बैलेंस को मेंटेन करने का काम कर रहा है। तो ट्यूबुलर सिक्रीशन किसके, किसको मेंटेन कर रहा है, यहाँ पे पीएच को मेंटेन कर रहा है, साथ में क्या कर रहा है, आयनिक बैलेंस को मेंटेन करने का एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है।
नाउ साथ में और क्या क्या चीज़ निकल सकती है यहाँ से, तो ये सेलेक्टिवली क्या होता है, इनका सिक्रीशन होता है, इसको मेंटेन करने के लिए यहाँ पे देखिए हाइड्रोजन आयन निकला, यहाँ पे पोटेशियम आयन निकला, साथ में अमोनिया के भी आयन निकल सकते हैं, अमोनिया भी निकल सकता है, साथ में पोटेशियम भी निकल रहा है, यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पे। ये सारी चीज़ें यहाँ से निकलती रहती हैं। किसके लिए निकलती रहती हैं, तो आपको याद रखना पड़ेगा, पीएच को मेंटेन करने के लिए, आयनिक बैलेंस को बनाने के लिए जो हमारे फ्लूइड के अंदर प्रेजेंट है। तो यहाँ दिखाई दिया आपको यहाँ पे कि creatinine and drugs are remove from the peritubular blood capillary and secreted by the tubule cells into the filtrate. तो ये चीज़ें क्या हो गई, रिमूव कहाँ हो गई, यहाँ से इसे निकल के बाहर कर दी गई यहाँ पे, और ये सारे की सारी क्या हो रही हैं यहाँ पे, फिर से जो इनके अंदर की जो ट्यूब्यूल सेल्स हैं वो क्या कर रही हैं, फिल्ट्रेट में ये सारे के सारे केमिकल को रिलीज कर रही हैं, मैंने जो यहाँ बताया हुआ आपको यहाँ पे। क्लियर। यहाँ पे हम मूव करते हैं इन पूरे प्रोसेस को डिटेल में देखेंगे वन बाय वन। ये तो एक सिंपल सा एक रिकैप मैंने आपको बता दिया, एक समझिए एक छोटा सा क्या था यहाँ पे, एक समरी थी, हम डिटेल में देखते हैं। ये है आपका एक नेफ्रॉन, और नेफ्रॉन क्या है, is the structural and functional unit of our kidney. मैंने स्टार्टिंग में बताया आपको कि एक नेफ्रॉन जो होता है वो अप्रॉक्स वन मिलियन तक होता है। हम देखते हैं इसको यहाँ पे दो चीज देखेंगे हम यहाँ पे, एक एक चीज पहले देखेंगे यहाँ पे कि ये जो आने वाली कैपिलरी है, याद रखिएगा आप, या, या हमेशा याद रहेगा आपको यहाँ पे, तो आने वाली को क्या बोलेंगे हम, ए से बोलेंगे क्योंकि आने वाली है, तो क्या बोलेंगे, एफरेंट, ए फॉर आने वाली, और ई का मतलब क्या होता है, एग्जिट, तो ये क्या हो गया, इफरेंट हो गया। इफरेंट क्या है, एग्जिट वाली है, ये जाने वाली है। अब ये कैपिलरी जो अब आ रही है तो अंदर यहाँ पे देखिए पूरा का पूरा एक फाइन ब्रांचेस बना रही है, एक टफ बना रही है, और ये टफ जो है ब्लड कैपिलरी का बना हुआ है, यहाँ फाइन है, इस पूरे के पूरे टफ को क्या बोल रहे हैं हम लोग, क्या, ग्लोमेरुलस बोल रहे हैं। तो दो पार्ट हो गया, एक पूरा का पूरा बाउमेंस कैप्सूल वाला हिस्सा हो गया और दूसरा पार्ट क्या हो गया, पूरा का पूरा ट्यूब्यूल वाला हिस्सा हो गया। अगर कहा जाए कि नेफ्रॉन के कितने पार्ट होते हैं, तो नेफ्रॉन के सिर्फ दो पार्ट दिखाई दे रहे हैं आपको यहाँ पे। एक क्या हो गया, एक हो गया क्या उसका बाउमेंस कैप्सूल वाला पार्ट, और दूसरा क्या हो गया यहाँ पे इसका पूरा का पूरा ट्यूब्यूल वाला पार्ट। क्लियर है? अब देखते हैं हम यहाँ पे जरा डिटेल में देखेंगे इसको हम लोग। ये जो पूरा का पूरा ये बलून लाइक स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, यहाँ देख लीजिए, यहाँ दिखाई दे रहा है, यहाँ पे ये बलून लाइक स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है आपको, यहाँ पे एक बलून कह लें या इसको हम कह सकते हैं कप लाइक स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है यहाँ पे। ये जो कप लाइक स्ट्रक्चर से बना हुआ है, और इसके अंदर ये ब्लड कैपिलरी आई और अप्रॉक्स 50 50 फाइन ब्रांचेस में क्या हो गई, कन्वर्ट हो गई यहाँ पे। तो इस पूरे के पूरे ब्लड कैपिलरी के कन्वर्जन को ही क्या कहते हैं, इस ब्लड कैपिलरी को क्या बोल रहे हैं हम, क्या बोल रहे हैं, ग्लोमेरुलस बोल रहे हैं, यहाँ लिखा हुआ है ग्लोमेरुलस। अब ये जो बाहर एक आपको कप लाइक स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, that is called the Bowman's capsule. अब बाउमेंस जो कैप्सूल है, इन दोनों को अगर बात करें, दोनों को मिला के अगर बात करें तो ये स्ट्रक्चर क्या कहलाता है, हम इसे कहते हैं क्या, दोनों की अगर बात करें, दोनों मिला हुआ है, हम इसे बोल सकते हैं यहाँ पे it's called the Malpighian body. Malpighian, Malpighian body बोलते हैं। और इसी को आप बोल सकते हैं क्या, it's called the renal corpuscles. क्या बोल सकते हैं हम इसे, रीनल कार्पसल्स बोल सकते हैं। तो ये ध्यान देंगे यहाँ पे क्या, it's called the renal corpuscles. तो क्या मैंने बोला, ये जो ब्लड कैपिलरी है साथ में बाउमेंस कैप्सूल है, हम इन दोनों की बात कर रहे हैं, यहाँ से यहाँ तक स्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं, it's called the Malpighian body, और इसी को क्या, क्या बोल रहे हैं, रीनल कार्पसल्स बोल रहे हैं। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है, ये ध्यान देंगे आप यहाँ पे। मूव करते हैं नेक्स्ट की तरफ हम यहाँ पे इसके अगला वाले पार्ट को हम क्या करेंगे, डिस्क्राइब करेंगे। तो अगले वाले पार्ट में आपको दिखाई दे रहा है क्लियरली यहाँ पे कि यहाँ से क्या हो गया, एक कन्वर्जन स्टार्ट हो गया पे। ये यहाँ देखिए हाईली क्या है, यहाँ पे एक ट्यूब्यूल पूरा मुड़ा हुआ है। तो अब मैलपीगियन ट्यूब्यूल के आगे की बात करें अगर हम, तो ये जो पहला स्ट्रक्चर काफी यहाँ पे आपको कन्वोल्यूटेड सा दिखाई दे रहा है, that is called the proximal convoluted tubule है, और इसे बोलते हैं कि हम पीसीटी बोलते हैं। पीसीटी एक ऐसा रीजन है जो हाईली क्वाइल्ड है, यहाँ दिखाई दे रहा है, देखिए यहाँ पे हाईली क्वाइल्ड यहाँ पे ये है, इसलिए है कि यहाँ पे फ्लो को पास होने में जरा टाइम लगेगा। अगर इसके अंदर की हम स्ट्रक्चर की बात करें तो इसके अंदर जो ट्यूब्यूल इस टाइप का बना हुआ है, इसके अंदर आपको सिंपल क्यूबाइडल एपिथेलियम लगा हुआ है, जो ब्रश बॉर्डर है। ब्रश बॉर्डर का मतलब क्या है, इसके पास क्या है, यहाँ पे सीलिया प्रेजेंट है, जो माइक्रोविली प्रेजेंट हैं, ये कह सकते हैं आप यहाँ पे। इससे क्या होता है, यहाँ पे एब्जॉर्प्शन का जो सरफेस एरिया है वो इंक्रीज कर जाता है। ये एब्जॉर्ब भी कराते हैं चीज़ों को और ये सिक्रीट भी करते हैं इसी फिल्ट्रेट के अंदर जो ऐसे बाउमेंस कैप्सूल से निकल के आ रहा है। यहाँ देखिए, तो ये जो हाईली क्वाइल्ड एरिया मैं उनकी बात कर रहा हूँ यहाँ पे, इट्स कॉल्ड द, क्योंकि स्टार्टिंग में है इसलिए क्या बोल रहे हैं हम, प्रॉक्सिमल। प्रो जहां लग गया वो समझिए वहां पे क्या हो गया, स्टार्टिंग की बात हो रही है। तो प्रॉक्सिमल और काफी घुमावदार है तो क्या बोल रहे हैं, कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल बोलने का काम कर रहे हैं। जब फिल्ट्रेट इसके अंदर आता है तो इसमें से कुछ एब्जॉर्ब कर लिए जाते हैं। कुछ पैसिवली एब्जॉर्ब होते हैं, कुछ एक्टिवली एब्जॉर्ब होते हैं। तो जो पैसिवली एब्जॉर्ब हो रहे हैं, अगर हम उनकी बात करें तो वो क्या है, वाटर वाले कंपोनेंट हैं। इनको क्या करते हैं, आसानी से क्या कर दिया जाता है, इसको यहाँ पे एब्जॉर्ब कर लिया जाता है। लेकिन अगर बात करें कौन से एक्टिवली फॉर्म में एब्जॉर्ब किए जा रहे हैं, तो एक्टिवली की अगर बात करेंगे तो उसमें आएगा क्या आपका ग्लूकोज आएगा, अमाइनो एसिड्स आएंगे, ये एक्टिवली फॉर्म में इसको एब्जॉर्ब किया जाता है। भूलेंगे नहीं इसको, बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन के फॉर्म में आया हुआ है। तो ये चीज़ हो गई यहाँ पे। अगर हम क्या करते हैं, मूव करते हैं आगे की तरफ, तो आपको ये याद रखना पड़ेगा कि जो ग्लूकोज है, जो अमाइनो एसिड है, फिर मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ, यहाँ देखिए जो ग्लूकोज हो गया, साथ में जो अमाइनो एसिड हो गया, यहाँ पे मैं इसको इलाज करके दिखा रहा हूँ, यहाँ पे ये अमाइनो एसिड हो गया, साथ में यहाँ जो सोडियम है, ये और भी जो कंपोनेंट दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे, प्रोटीन के कुछ माइनर पार्टिकल आ गए, ये सारे के सारे चीज़ जो हैं ये क्या होते हैं, इसको एक्टिवली क्या किया जाता है, फिल्ट्रेट से रीएब्जॉर्ब किया जाता है। एक्टिवली का मतलब क्या कि इसे हम एब्जॉर्ब करेंगे तो एटीपी हमें कंज्यूम करनी पड़ेगी, उन सेल्स को एटीपी क्या करना पड़ेगा, कंज्यूम करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैंने दिखाई दिया। तो अब ये जो है, ये केमिकल्स जो हैं, ये यहाँ से इंटर करेंगे प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल के अंदर, यहाँ पे इंटर करेंगे तो इसके एब्जॉर्प्शन के अंदर, इस ट्यूब्यूल के अंदर प्रेजेंट है ये लिक्विड, इसको निकाल के इसके बाहर फे-, फे-, फेंका जा रहा है यहाँ पे, तो यही क्या कहला रहा है, ये रीएब्जॉर्प्शन कहला रहा है। तो प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल के अंदर अगर हम बात करें, जो प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल है इसके अंदर, मैं क्लियर कर दूं यहाँ पे कि इसके अंदर करीबन 70 से लेके 80%, ये ध्यान देना आपको, 70 से 80% जो है ये essential nutrients, electrolytes, essential nutrients, electrolyte plus आपका जो वाटर है वो क्या होता है, एब्जॉर्ब हो जाता है। तो अगर क्वेश्चन आता है कि मैक्सिमम जो एब्जॉर्प्शन कहाँ पे हो रहा है, तो आप बोलेंगे क्या कि प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल के अंदर ही क्या हो रहा है, ये एब्जॉर्प्शन होने का रोल प्ले कर रहा है यहाँ पे। क्लियर है यहाँ पे। इसके बाद देखिए अब ये जो पाइप है वो नीचे की तरफ क्या कर रहा है, मूव कर रहा है। जो नीचे की तरफ मूव कर रहा है, इस, इस पाइप की मैं बात कर रहा हूं यहाँ पे, ये जो पाइप आ रहा है यहाँ पे, ये कुछ दूर तक तो क्या है, ये काफी मोटा दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पे, और यहां से देखिए थिन हो गया, काफी थिन हो गया यहाँ पे। तो जो नीचे की तरफ पाइप आ रहा है, इस पाइप को हम कहते हैं क्या, descending limb of loop of Henle. और यही पाइप जब ऊपर की तरफ जाता है तो कुछ देर तक पतला है, फिर देखिए यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ से काफी मोटा होने लगा यहाँ पे ये। अब जो ऊपर की तरफ पाइप जा रहा है, जो ऊपर की तरफ रन कर रहा है, इसे हम क्या बोल रहे हैं, अप साइड जो मूव कर रहा है, is called the ascending limb of loop of Henle. और यहां पे ये जो आपको देखिए यहाँ पे यू शेप जो स्ट्रक्चर बन के आया यहाँ पे, इस यू शेप स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं क्या, हेयर पिन लूप।
जो गर्ल्स हेयर पिन लगाती हैं, मदर हेयर पिन लगाती हैं बालों में, ये ऐसे यू शेप का होता है, इसे हम क्या कहते हैं, लूप ऑफ हेनले बोल सकते हैं, हेनलेज लूप बोल सकते हैं। ये क्या होता है, हेयर पिन की तरह होता है, यू शेप की तरफ होता है यहाँ पे। अब आगे देखते हैं, आगे जाके फिर से यहाँ पे काफी एक घुमावदार स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है यहाँ पे, और ये जो घुमावदार स्ट्रक्चर है ये इस पूरे के पूरे ट्यूब्यूल का जो लास्ट स्ट्रक्चर है वो है, इसलिए हमने क्या नाम रख दिया इसका, डिस्टल, क्योंकि लास्ट में है, कन्वोल्यूटेड काफी घुमावदार है और ट्यूब की तरह है, तो क्या बोल दिया हमने क्या कि लास्ट में है, काफी घुमावदार है, इसलिए क्या बोल दिया हमने क्या, डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल बोल दिया। और ये जो कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल है जाके कहाँ मिल गया, तो ये मिला कहाँ पे, आप देखिए यहाँ पे पूरी की पूरी एक स्ट्रेट ट्यूब आ रही है, ये स्ट्रेट ट्यूब देखिए यहाँ पे, ये पूरी की पूरी स्ट्रेट ट्यूब आ रही है यहाँ पे। और इस स्ट्रेट ट्यूब को क्या बोल रहे हैं, यहाँ देख लीजिए, इवन यहाँ इसको यहाँ देख सकते हैं आप, यहाँ पे यही क्या है, अब इसको बोलते हैं क्या हम लोग, कलेक्टिंग डक्ट बोलते हैं। और यही कलेक्टिंग डक्ट कहाँ पे आके खुलेगी, तो हमने दिखाया था आपको यहाँ पे कि ऐसे ये कोन की तरह स्ट्रक्चर होता है, यहाँ पे ये पूरा का पूरा ये नेफ्रॉन का ये वाला हिस्सा यहाँ प्रेजेंट है, काफ़ी घुमावदार वाला एरिया जो है नीचे की तरफ आया यहाँ पे, फिर ये गया ऊपर की साइड में, फिर ये घुमावदार एरिया है यहाँ पे, और फिर क्या हो गया ये नीचे की साइड आया, और यहाँ पे वो कलेक्टिंग डक्ट है। और ये कलेक्टिंग डक्ट देखिए यहाँ पे आके यहाँ पे रीनल पैपिली में यहाँ पे क्या हो रही है, ओपन होने का काम कर रही है। तो ये नेफ्रॉन का मैल्पिगियन बॉडी हो गया, इसका ये क्या हो गया, पीसीटी हो गया, ये क्या हो गया, इसका डीसीटी हो गया। तो आपको ये दिखाई दे रहा है कि जो कॉर्टेक्स वाला एरिया है उस एरिया में क्या है, वो सारी चीज़ें प्रेजेंट है। क्या क्या प्रेजेंट है यहाँ देखते हैं। ये ऊपर वाला क्या हो गया, कॉर्टेक्स हो गया, ये क्या हो गया, आउटर मेडुला, ओएम मतलब आउटर मेडुला, और काफी नीचे के साइड में क्या आ रहा है यहाँ देखिए, इसको बोलते हैं क्या हम लोग बोलेंगे क्या इसको हम लोग क्या, इनर मेडुला, जो करीबन यहाँ प्रेजेंट है, इस कोन के पास यहाँ जो पिरामिड है इसके लास्ट में प्रेजेंट है, तो इसको बोलेंगे क्या हम, इनर मेडुला। इतना क्या बोल दिया हमने क्या, आउटर मेडुला। और इसके बाद भी बोल देते हैं यहाँ पे हम लोग क्या, ऊपर जो आ रहा है यहाँ से यहाँ तक आ रहा है क्या, इसे हम क्या बोल देंगे, यहाँ से यहाँ तक बोल देंगे क्या हम लोग, कॉर्टेक्स वाला एरिया। तो अगर क्वेश्चन आता कि कॉर्टेक्स एरिया में क्या क्या चीज़ें प्रेजेंट हैं, तो कॉर्टेक्स एरिया में प्रेजेंट है क्या आपका ये पूरा का पूरा मैल्पिगियन बॉडी जो दोनों को मिला के बनता है वो प्रेजेंट है, साथ में आपका जो प्रॉक्सिमल पीसीटी हम बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म में, ये प्रेजेंट है, और ये है तीसरा जो एरिया है इस कॉल द डीसीटी क्या है प्रेजेंट है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो जो इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है वो सारे के सारे कहाँ पे हैं, वो कॉर्टेक्स रीजन में प्रेजेंट दिखाई दे रहे हैं। तो मेडुला में क्या है, ये आपको ये पूरा का पूरा जो पाइप दिखाई दे रहा है यहाँ से लेके यहाँ तक ये पूरा का पूरा पाइप जो है, जो ट्यूबुलर एरिया है, ये मेडुला के अंदर प्रेजेंट दिखाई दे रहा है। क्लियर है? अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ आपको और दिखाई दे रहा है कि ये जो एफरेंट आर्टियोल आ रही थी, ये जब बाहर गई तो ये पूरा का पूरा इसी वाले इस डक्ट पे देखिए जो पीसीटी जो है इसी के ऊपर पूरी की पूरी लिपटती हुई ये ऐसे चली जा रही है और जाते जाते ये ऐसे बाहर निकली और ऐसे अब ब्लू कलर की हो गई, मतलब ये वेन के फॉर्म में कन्वर्ट हो गई, अब ये चली गई। तो हर एक जो नेफ्रॉन है उसके ऊपर जो एफरेंट आर्टियोल है आने वाली जो है, और जब ये निकल के बाहर जाती है तो यही पूरी की पूरी क्या होती है, इस पे क्या होती है, लिपट जाती है और जस्ट अपोजिट मूव करती है। अगर ये ऐसे से ऐसे मूव कर रहा है तो ये जो, जो आर्टियोल है वो क्या करेगी, इसके अपोजिट मूव करेगी, ऐसे से ऐसे मूव करेगी। और इसी आर्टियोल को हम क्या बोल रहे थे, पेरी ट्यूबुलर कैपिलरी बोल रहे थे, और या क्या बोल रहे हैं इसको हम लोग क्या बोल रहे हैं, इसे हम बोल रहे हैं क्या, वासा रेक्टा बोल रहे हैं। वासा रेक्टा का लिटरल मीनिंग क्या होता है, एक स्ट्रेट ट्यूब, देखिए यहाँ पे यहाँ से स्ट्रेट आई और यहाँ से स्ट्रेट चली गई, इनके बीच में आपस में क्या है, यहाँ पे देखिए ज्वाइंट दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पे आपस में ब्रांचिंग दिखाई दे रही है। तो ये क्यों इसके ऊपर लिपटी हुई है, इसके पीछे रीजन मैंने बताया भी आपको यहाँ पे कि इस ट्यूब से जो भी चीज निकल के बाहर जाएगी, इसे हम क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे इसे वाटर निकल के बाहर आ रहा है, देखिए यहाँ पे, यहाँ से NaCl निकल के बाहर आ रहा है। तो ये सारी चीजें क्या होंगी, इसी ब्लड कैपिलरी के अंदर ही क्या करेंगी, एंटर कर जाएंगी। तो ये ब्लड से जो इंपॉर्टेंट चीज है वो निकल के इस ट्यूब से क्या हो गया, चला गया कहाँ पे, इन कैपिलरी के अंदर चला गया। तो इस ट्यूब के अंदर बचा क्या, इस ट्यूब के अंदर बचेगा क्या, तो जो हमें वेस्ट निकालना है, जो हमारे नाइट्रोजनस वेस्ट हैं वो क्या होंगे, इसके अंदर बचे रहेंगे, जिनको आगे पास कर दिया जाएगा इसके अंदर। ये पूरा का पूरा प्रोसेस जो अब दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पे जो कलेक्टिंग डक्ट है वो क्या सिर्फ एक ही नेफ्रॉन को अटैच करने का काम कर रहा है, नहीं, यहां देखते हैं इस कलेक्टिंग डक्ट में ये दूसरे नेफ्रॉन का एंड दिखाई दे रहा है, यहाँ पे ये थर्ड वाले का ये कनेक्शन दिखाई दे रहा है, ये फोर्थ वाले का कनेक्शन दिखाई दे रहा है, ये फिफ्थ वाले का कनेक्शन दिखाई दे रहा है। तो एक कलेक्टिंग डक्ट के अंदर सिर्फ एक नेफ्रॉनी, नेफ्रॉन का डीसीटी जाके कनेक्ट नहीं होता, उसमें आके कई क्या होते हैं, कनेक्ट होते हैं। यहाँ सामने आपको दिखा, यहाँ पे क्लियर है। एक चीज और दिखाना चाहेंगे जो इंपॉर्टेंट है, तो जो पीसीटी वाला एरिया है, क्वेश्चन आता है कि सबसे अधिक कहाँ पे चीज़ें क्या होती हैं, एब्जॉर्ब होती हैं, तो आप बोलेंगे जो पीसीटी वाला एरिया है यहाँ पे सबसे ज़्यादा एब्जॉर्प्शन किया जाता है, मैंने बता दिया आपको। और यहाँ सिक्रीशन भी होता है। सिक्रीशन का मतलब क्या, ये जो मैंने फिर बता दूं, ये जो पाइप है इसके अंदर की जो सेल्स हैं वो क्या करती हैं, आयंस को सिक्रीट करने का काम करती हैं। यहाँ पे इस पाइप के अंदर, इसके अंदर लिक्विड भरा हुआ है, तो ये इस लिक्विड के अंदर सिक्रीशन क्या कहलाएगा, उसको क्या बोलते हैं हम, सिक्रीशन कहलाता है। और क्या क्या सिक्रीट होगा यहाँ पे, तो एच आयन सिक्रीट होगा, आपके अमोनियम आयन क्या होंगे यहाँ पे, क्या होंगे, एनएच क्या होगा यहाँ पे, थ्री सिक्रीट होगा यहाँ पे, आपका पोटेशियम सिक्रीट होगा यहाँ पे। क्यों सिक्रीट हो रहा है? तो ये बैलेंस बनाने के लिए, पीएच को ब्लड के बैलेंस बनाने के लिए, आयनिक बैलेंस बनाने के लिए जरूरी है, जिससे हमारा क्या होगा, ब्लड का पीएच क्या होगा, इंपॉर्टेंट बना रहेगा। साथ में इसी जगह पे क्या होगा, ये H O, H C O three जो है ये भी क्या हो रहा है यहाँ पे, ये एब्जॉर्ब होने का काम कर रहा है। ये क्वेश्चन आता है कि एच सी ओ थ्री कहाँ एब्जॉर्ब हो रहा है, तो आप बोल देंगे यहीं पे क्या हो रहा है, यहाँ पे जो पी सी टी है वहाँ पे आसानी से एब्जॉर्ब हो रहा है। ये सारी चीज़ें देखिए यहाँ पे एब्जॉर्ब हो रही है यहाँ पे, क्लियर है। क्वेश्चन आता है सिक्रीशन क्या किसी का हो रहा है यहाँ पे, तो सिक्रीशन ये दिखाई दे रहा है यहाँ पे कि ये क्या हो रहा है, सिक्रीट हो रहा है यहाँ पे, अमोनियम हो गया, हाइड्रोजन क्यों हो रहा है यहाँ पे, मिलता है आपको यहाँ पे क्या कि इससे क्या होता है, पीएच और आपका जो आयनिक बैलेंस है ब्लड का क्या होता है वो मेंटेन होता है। अब ये सारा का सारा चीज नीचे की तरफ मूव करके आया, नीचे की तरफ मूव करके आने पे यहाँ देखिए, यहाँ चीजें क्या होगी, पतले हो, पाइप यहाँ पे पतला हो गया, यहाँ पे ऐसे क्या था, मोटा था पाइप, और यहाँ देखिए पतला हो गया, ऐसे पतला हो गया। जब पतला हो गया तो जो नीचे की तरफ आ रहा है ये डिसेंडिंग लिम्ब है, ये परमिएबल किसके लिए होता है, ओनली वाटर के लिए होता है, सिर्फ वाटर निकल के बाहर आ सकता है, बाकी और चीज निकल के बाहर यहाँ नहीं आती। मोस्टली समझिए यहाँ पे क्या है, ये किसके लिए वाटर, ये क्या है, तो इसका मतलब परमिएबल टू ओनली वाटर। लेकिन ये जब ऊपर जा रहा है, अब देखिए यहाँ पे अगर वाटर जो है यहाँ से निकल के बाहर आ गया, मैं बोलूं कि यहाँ पे देखिए दो चीज प्रेजेंट है इसके अंदर, ये नीचे से ऊपर जा रहा है यहाँ पे, यहाँ पे इसके अंदर प्रेजेंट है क्या, वाटर, साथ में नाइट्रोजनस वेस्ट क्या है प्रेजेंट। अगर वाटर निकल के बाहर आ गया तो इसके अंदर जो लिक्विड है उसका कंसंट्रेशन तो बढ़ गया ना, ये क्या हो गया, कंसंट्रेशन बढ़ गया इसका, सिर्फ, सिर्फ वेस्ट ही प्रेजेंट है। तो यहाँ पे जैसे ये यू शेप बन के आ रहा है, यहाँ पे किडनी की जो ऑस्मोलैरिटी होती है, जो नेफ्रॉन की ऑस्मोलैरिटी होती है, ये मैक्सिमम होती है। ये कितनी होती है, 1200 मिली ऑस्मोल लीटर होती है यहाँ पे। ये ध्यान देंगे यहाँ पे अगर क्वेश्चन आता है कि कहाँ पे सबसे ज़्यादा ऑस्मोलैरिटी प्रेजेंट है, तो आप बोलेंगे क्या कि यहाँ पे 1200 जो यू शेप दिखाई दे रहा है यहाँ प्रेजेंट है, और यू शेप होता कहाँ पे है, तो बोलेंगे कि आप यहाँ पे इनर मेडुला में प्रेजेंट होता है, और यहाँ पे जो ऑस्मोलैरिटी होती है ये अप्रॉक्स 1200 होती है। तो यहाँ कितनी होगी जब इंटर कर रहा था, यहाँ पे होती है कितनी, 300 मिली ऑस्मोल यहाँ पे लीटर पर में क्या होती है, यहाँ पे ऑस्मोलैरिटी होती है। तो पीसीटी पे कितनी है, क्वेश्चन अगर आएगा तो बोलेंगे कि आप 300 होती है। और लूप ऑफ हेनले पे कितनी हो रही है यहाँ पे, तो आप बोलेंगे यहाँ पे क्या इज मैक्सिमम है, कितनी है यहाँ पे 1200 मिली ऑस्मोल ऑस्मोलैरिटी यहाँ पे प्रेजेंट है।
क्लियर है यहाँ पे? तो अब ये चीजें सब ऊपर जा रही हैं यहाँ पे। जब ऊपर जाती हैं तो फिर से देखिए इस साइड में जब चीजें ऊपर जा रही हैं तो यहाँ पे ये मोटा हो गया एरिया। ऐसे क्या बोल रहे हैं हम, क्या बोल रहे हैं, ऊपर जाने वाले बोल रहे हैं ascending limb of loop of Henle बोल रहे हैं। अब इस एरिया से वाटर जो है ये बाहर नहीं निकल सकता, वाटर निकल नहीं सकता बाहर, तो क्या बाहर निकलेगा? अब यहां देखिए सोडियम प्लस यहां पे क्या हो गया, क्लोराइड। तो सोडियम जब जा-, बाहर जाएगा तो उसके पीछे पीछे क्लोराइड, क्योंकि निगेटिव चार्ज है उसके पीछे क्या होगा, अट्रैक्ट होकर बाहर चला जाएगा। तो यहां पे एक जो चार्ज का इफेक्ट है उसके थ्रू चीजें क्या हो रही है, निकल के बाहर भाग रही हैं। साथ में क्या निकल रहा है यहाँ पे, सोडियम निकल के जा रहा है यहाँ पे। अब एक चीज और इंटर कर रही है यहाँ पे, जो पतला वाला थिन वाला एरिया है यहां पे इंटर कर जा रहा है यूरिया। यूरिया में बाहर निकलना, लेकिन ये भी यहाँ पे यूरिया क्या हो गया, इसमें इंटर कर गया। यूरिया क्यों इंटर कर गया? तो फिर वही बात कि पीएच के बैलेंस को बनाने के लिए, आयनिक बैलेंस को बनाने के लिए यूरिया क्या होता है, इस असेंडिंग लिम्ब के थिन वाले सेगमेंट में क्या होता है, ये इंटर करता है। ये ध्यान देना यहाँ पे कि क्या इंटर कर रहा है, तो थिन वाले सेगमेंट में जो ऊपर की तरफ जा रहा है असेंडिंग लिम्ब, उसमें क्या हो रहा है, ये इंटर करने का काम कर रहा है। क्लियर है? क्यों इंटर किया मैंने बताया यहाँ पे, पीएच और आयनिक बैलेंस को मेंटेन करने की बात कर रहे हैं यहाँ पे, इसलिए क्या होता है यहाँ पे ये इंटर करने का काम करता है। और यूरिया आया कहां से? ये यूरिया आया इस कलेक्टिंग डक्ट से निकल के बाहर आया है। तो सारा का सारा यूरिया यूरिन के फॉर्म में पास नहीं कर दिया जाता, कुछ यूरिया को रोक लिया जाता है। इन दोनों के बीच में जो फ्लूइड भरा हुआ है इसे हम क्या बोलते हैं, इंटरस्टिशियल फ्लूइड बोलते हैं, इंटरस्टिशियल फ्लूइड बोलते हैं। उनके बीच में यहां से कलेक्टिंग डक्ट से निकाल के बाहर कर लिया गया। यहां देखिए निकल के भी आ रहा है, यहाँ पे वाटर भी निकला है और यूरिया भी निकल रहा है। तो यूरिया क्वेश्चन अगर आया कि सारा का सारा यूरिया पास कर दिया था यूरिन के फॉर्म में, तो आंसर क्या होगा, नो। कुछ यूरिया को रिटेन कर लिया जाता है यहाँ पे, और ये यूरिया क्या होता है, thin segment of the ascending limb में क्या करता है, इंटर कर जाता है, जिससे ब्लड का जो आयनिक बैलेंस, पीएच बैलेंस होता है, इसको मेंटेन किया जाता है। क्लियर है यहाँ पे? अब ये जो है ऊपर जा रहा है, ऊपर जाने के बाद ये देखिए यहां से फिर से क्या हो गया, काफी घुमावदार एरिया आ गया। अब इसी घुमावदार एरिया को जो यहां दिया हुआ है, यहां पे नाम लिखा है that is called the distal convoluted tubule कह रहे हैं हम यहाँ पे। अब डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल जो है वो क्या कर सकता है, तो यहां पे चीजें एब्जॉर्ब होती हैं जो मैं फोकस करूंगा, मैं इंपॉर्टेंट चीजों को फोकस करूंगा। यहां देखिए, यहां पे वाटर भी क्या हो रहा है, एब्जॉर्ब हो रहा है, साथ में क्या हो रहा है यहाँ पे ये एच सी ओ थ्री भी क्या हो रहा है, एब्जॉर्ब हो रहा है। तो यहां पे जो एब्जॉर्प्शन का जो प्रोसेस है, हम इसे बोल रहे हैं क्या कि ये सारा का सारा क्या है, ये कैपेबल है रीअब्जॉर्ब करने के लिए। वाटर भी हो गया यहाँ पे, आपको दिखा यहाँ पे, यहाँ पे एच सी ओ थ्री भी हो गया यहाँ पे, और यहाँ पे सेलेक्टिव सिक्रीशन हो रहा है। अब सेलेक्टिव सिक्रीशन का मतलब क्या कि जब जिसकी जरूरत पड़ेगी उसी को इस पाइप के अंदर सिक्रीट किया जाएगा यहाँ पे।
कहाँ से हो रहा है यहाँ पे? तो बोलेंगे आपकी डीसीटी में क्या होता है, सिक्रीशन भी होता है। और किस चीज़ का सिक्रीशन हो रहा है आपको यहाँ दिख रहा है यहाँ पे कि हाइड्रोजन आयन का हो रहा है, अमोनियम आयन का हो रहा है यहाँ पे, और किसका हो रहा है यहाँ पे, पोटेशियम का हो रहा है। इस चीज़ को क्या करेंगे आप याद रखेंगे। और ये सिक्रीशन क्या कहलाएगा, this secretion is called the selective secretion. क्या रखेंगे आप यहाँ पे। तो डीसीटी में क्या हो गया, ये सब चीज़ें एब्जॉर्ब हो गई और ये सब चीज़ें क्या हो गई, सिक्रीट हुई। क्यों सिक्रीट हुई? तो वही आंसर कि पीएच बैलेंस को मेंटेन करने के लिए। मैं एक चीज़ यहाँ बोलने की कोशिश करूंगा, एक चीज़ आप याद रखेंगे कि यहाँ पे जो बैलेंस मेंटेन, इनका सिक्रीशन जो हो रहा है ये किसके लिए हो रहा है, तो आप चीज़ याद रखिए यहाँ पे कि पीएच के बैलेंस के लिए तो हो ही रहा है, एंड बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे, ये हो रहा है क्या, सोडियम प्लस पोटेशियम के बैलेंस को ब्लड में मेंटेन करने के लिए। देखिए यहाँ पे दोनों के लिए क्या हो रहा है, इनका सिक्रीशन हो रहा है किसमें यहाँ पे, तो सोडियम और पोटेशियम के को ब्लड में मेंटेन करने के लिए, इसलिए इसका यहाँ पे डीसीटी में सिक्रीशन किया जा रहा है। और सिक्रीशन क्या है यहाँ पे, बोलेंगे क्या उसको हम, it's called the selective secretion. और ये सारा का सारा चीज़ आके इसमें मिला दिया गया यहाँ पे। अब क्वेश्चन ये आता है कि क्या वाटर का एब्जॉर्प्शन यहाँ पे होता है, तो यस होता है। तो वाटर का एब्जॉर्प्शन कहाँ पे हो गया, मैक्सिमम कहाँ पे हो गया था, 70% तो यहीं पे हो गया था। जो बचा हुआ गया कुछ यहाँ पे हो गया, कुछ यहाँ से निकल के बाहर चला गया यहाँ पे, कुछ क्या हो गया यहाँ पे हो गया एब्जॉर्ब। अब जो वाटर है वो यहाँ से इस कलेक्टिंग डक्ट से भी निकल के बाहर जा रहा है। यहाँ देखिए, फोकस करिए, यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पे। तो जो वाटर का एब्जॉर्प्शन हो रहा है जो इस लास्ट वाले स्टेज में हो रहा है, ये अपने से नहीं हो रहा है। ये वाटर का जो एब्जॉर्प्शन है ये एक हार्मोन की वजह से होता है, जिसे हम बोलते हैं क्या, ए डी एच, या क्या बोलते हैं इसे हम, वैसोप्रेसिन। ये जो हार्मोन है ए डी एच, ये स्टोर होता है हमारी पोस्टीरियर पिट्यूटरी के अंदर। पिट्यूटरी ग्लैंड जो आपने पढ़ा होगा, आप नहीं पढ़ेंगे तो आगे पढ़ेंगे इसको हम लोग। यहाँ पे मैं दिखाने की कोशिश करूंगा, यहाँ पे ए डी एच नाम याद रखिएगा भी आप। तो ये हो गया हमारी पिट्यूटरी ग्लैंड जो हमारे ब्रेन के फोर ब्रेन में प्रेजेंट होती है। इसमें आपको पार्ट दिखाई दे रहा है, ये एंटीरियर आगे वाला पार्ट है, एंटीरियर पार्ट आगे वाला पार्ट, ये पोस्टीरियर पार्ट बोलेंगे क्या पीछे वाला पार्ट है यहाँ पे। इसको हम बोलते हैं क्या, न्यूरो हाइपोफाइसिस, न्यूरो हाइपोफाइसिस, क्योंकि इसके अंदर ये जो हार्मोन्स हैं ये हाइपोथैलेमस में बनाए गए और अपने न्यूरॉन्स के थ्रू इसके अंदर लाके स्टोर कर दिया गया।
बनता ये कहाँ पे है? तो इस हार्मोन का फॉर्मेशन होता है कहाँ पे? हाइपोथैलेमस के अंदर। और स्टोर कहाँ पे हो रहा है? तो पिट्यूटरी, पोस्टीरियर पिट्यूटरी के अंदर हो रहा है। और टाइम टू टाइम क्या करते हैं, यहाँ से ये रिलीज किया जाता है। अगर क्वेश्चन आता है कि कहाँ बना एडीएच, तो आप बोलेंगे क्या हाइपोथैलेमस में, और स्टोर कहाँ हुआ तो पोस्टीरियर पिट्यूटरी में, is also called the neurohypophysis. अब यहाँ से वो रिलीज किया गया तो उसका एक्शन, उसका रिसेप्टर आके कहाँ पे, यहाँ प्रेजेंट है और यहाँ प्रेजेंट है, डीसीटी में है, प्लस कहाँ पे है तो कलेक्टिंग डक्ट के अंदर प्रेजेंट है, इसके वॉल प्रेजेंट है। अब ये आता है हार्मोन तो यहाँ पे पोर्स बने हुए हैं जिनके जिन्हें हम बोलते हैं क्या, एक्वापोरिन्स, एक्वापोरिन्स बोलते हैं। इनको ये ओपन कर देता है हार्मोन, और इससे क्या होता है, इस यूरिन के अंदर जो बन के आ रही है, इसके अंदर जो कंसंट्रेट है, इसमें से ढेर सारा वाटर निकाल के बाहर कर देता है। वाटर क्या हो गया, इस ट्यूब्यूल के अगल बगल चला गया, मतलब कि किडनी के जो इंटरस्टिशियम है वहां चला गया। अगर ये एडीएच नहीं आता तो इतनी ढेर सारी यूरिन बनती, काफी डाइल्यूट यूरिन का फॉर्मेशन हो जाता, कंसंट्रेटेड यूरिन नहीं बनती। अगर एडीएच नहीं आता है तो एक बीमारी हो जाती है, इसे हम क्या बोलते हैं, डायबिटीज इंसिपिडस बोलते हैं। ध्यान दीजिएगा, डायबिटीज इंसिपिडस बोलते हैं। किसकी कमी से हो रहा है, तो ये कमी हो रही है किसकी यहाँ पे, दैट इज कॉल्ड द, हम बोलेंगे क्या उसको, हम बोलेंगे उसको कि ये किसकी कमी से हो रहा है, तो ये कम, कमी का नाम है क्या, एडीएच हार्मोन की कमी से कौन सी बीमारी होती है, तो डायबिटीज इंसिपिडस होती है। क्लियर है यहाँ पे। इसी तरीके से हम इसको हम और डिटेल में देखेंगे, इसका अगला वाला पार्ट देखेंगे। आगे हम पार्ट नंबर थ्री देखेंगे। थ्री देखने से पहले आप इसे फिर से मैं बोलूँगा, आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इसे आप लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। ये इन्फॉर्मेशंस आपको हर एक एग्जामिनेशन में आने वाले क्वेश्चंस को सॉल्व कराएगी। आप बने रहिए मेरे साथ। All the best, thank you.